दोस्तों नमस्ते, चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे हैं। आप लोगों का मेरे चैनल में जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. First of February से लेके 15 February के बीच में जो फ्री kundli चार्ट, फ्री kundli रीडिंग में जिन्होंने रिक्वेस्ट डाली थी, उसमें से जिनकी kundli सिलेक्ट हो गई है उनकी आज मैं रीड करने की कोशिश करूंगा। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दो चीज़ें बता दूं। अगर आप पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं जो कि चार्जेबल है उसके लिए भी, और अगर आप फ्री करवाना चाहते हैं उसके लिए भी आप व्हाट्सएप पे मुझे हाई लिख के भेज दीजिए। आप अगर पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं जिसका जो चार्जेबल है उसमें वीडियो नहीं बनती है, आपको पर्सनल रीडिंग दी जाती है, ऑन कॉल रीडिंग दी जाती है। आपके पर्सनल प्रॉब्लम्स, आपके जो भी प्रॉब्लम्स है आपकी kundli चार्ट रीड करके आपको बताया जाता है, वो चार्जेबल होती है। अगर आप फ्री रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके उसके अंदर आपके दो सवालों के जवाब दिए जाते हैं, लेकिन अगर आपकी kundli सिलेक्ट होती है तो आपके सवालों के जवाब मिलते हैं। पंद्रह दिन का सर्कल होता है फ्री kundli चार्ट रीडिंग में। सो पंद्रह दिन के अंदर जिन जिन्होंने अपनी kundli दी होती है उसमें से जिनकी kundli सिलेक्ट हो जाती है उनके सवालों के जवाब, उनके दो सवालों के जवाब दिए जाते हैं। नेक्स्ट जो सर्कल है वो फर्स्ट ऑफ मार्च का है। अगर आपकी kundli सिलेक्ट नहीं हो पाती है तो आप रिपीट डाल के फिर से kundli सिलेक्शन प्रोसेस में डाल सकते हैं। अगर आपकी kundli सिलेक्ट हो जाती है रिपीट में तो आपकी रीडिंग हो जाएगी, और अगर आप फ्रेश में डाल, अगर आप फ्रेश फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो भी आपके सिलेक्शन हो, होने के चांसेस रहते हैं। तो आप अपनी kundli सिलेक्ट करवा सकते हैं अगर आप पंद्रह दिन के सर्कल में अपनी kundli की डिटेल्स डालते हैं और चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो। मैं क्लियरली बता देता हूँ कि सिलेक्टेड kundli की रीडिंग होती है यहाँ पे। यहाँ पे सब कुंडलियों की रीडिंग नहीं कर पाता हूँ मैं, नहीं करता हूँ मैं। यहाँ पे सिलेक्टेड kundli की रीडिंग होती है। अगर आपकी kundli सिलेक्ट हो जाती है तो आपकी रीडिंग होगी, आपके दो सवालों के जवाब दिए जाएंगे और यूट्यूब में इसका वीडियो बनेगा, यूट्यूब में ये वीडियो अपडेट किया जाएगा, आपको लिंक आपके व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है उसी नंबर पे आप व्हाट्सएप हाई लिख दीजिए, चाहे आपको पर्सनल रीडिंग करवानी है जो चार्जेबल है या आपको फ्री रीडिंग करवानी है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। चैनल सब्सक्राइब करना पड़ता है और व्हाट्सएप पे आपको अपने डिटेल्स देना पड़ता है। फ्री ऑफ कॉस्ट रीडिंग में सिलेक्ट होता है तो आपके सवालों के जवाब दिए जाते हैं, दो सवालों के जवाब दिए जाते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले ये चीज़ें बता देना मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहता है, तो मैं हर बार हर वीडियो में जितना हो सके उतने अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ। एक और चीज़, <clears throat> कई सारे लोग जो अभी थोड़ा सा रिलेशनशिप्स को लेके परेशान हैं, उनको मैं यही बोलूँगा कि देखिए, पीस ऑफ माइंड ढूंढ थोड़ा सा ढूंढिए और रिलेशनशिप्स को लेके ज़्यादा इतना सीरियस मत होइए। अगर कोई आपको छोड़ गया है, आप किसी से परेशान हैं, तो मैं समझ सकता हूँ कैसा फील होता है। सबकी ज़िंदगी में ऐसे फेज़ आते हैं और हर कोई इस फेज़ को काटने की कोशिश करता है और उम्मीद करता है जी कि वो हमें वापस मिल जाए। लेकिन जो चीज़ आपकी किस्मत में ना हो और जो चीज़ वक्त आपके लिए उस वक्त आपको देने के लिए राज़ी ना हो, उसके ऊपर आप और मैं कुछ भी नहीं कर सकते हैं।
ध्यान में रखिएगा जी कि वक्त सबसे ज़्यादा शक्तिशाली इंस्ट्रूमेंट है इस दुनिया में। जो चीज़ वक्त दे सकता है या छीन सकता है वो कोई और नहीं कर सकता। सो ब्लेम करना किसी को कि वो नहीं आया या वो है या हम में कमी है, हो सकता है आप, आपको अगर आपको अपने में कमी दिखती है तो उसको इम्प्रोवाइज़ करने की कोशिश करिए। बट uh, वक्त हर जो चीज़ आपकी किस्मत में होगा वो आपको ज़रूर दे देगा। Time is the important essence in every person's life. So उस पर भरोसा रखिए, आप अगर काबिल होंगे तो आपको आपकी काबिलियत के हिसाब से ज़रूर आपको आपकी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, चाहे वो प्यार हो, चाहे वो करियर हो, चाहे वो ग्रोथ हो या चाहे वो सक्सेस हो। आपको सिर्फ अपने काम पे ध्यान रहना पड़ता है, आलस नहीं करना होता है। आलस करेंगे तो आपको वो नेगेटिव रिजल्ट देगा। ये सिंपल सॉल्यूशन है किसी भी ज़िंदगी के प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए। सोच समझ के दिन के डिसीजन लीजिए और अपने काम पे लग जाइए। ज़्यादा मत सोचिए, आलस मत करिए। अगर आलस करेंगे तो ये वक्त आपको खा जाएगा, ज़िंदगी आपको खा जाएगी। बहरहाल ज़्यादा उपदेश देने का मुझे, मैं नहीं चाहता कि आप लोग बोर हो जाएं मेरे उपदेश से। जो पर्पस है उसको सॉर्ट आउट करते हैं। हाँ, फर्स्ट मार्च का अगर टाइम चल रहा है तो फर्स्ट मार्च में अगर आप लोग फ्रेश वीडियो देख रहे हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ फर्स्ट मार्च तक व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेज दीजिए, डिटेल में दे दूंगा। और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी kundli सिलेक्ट होगी तो रीडिंग होगी। नेक्स्ट सर्कल जो है फर्स्ट मार्च का है। तो पहली kundli जो है उसके रिगार्डिंग हम बात कर लेते हैं। पहली जो kundli है वो अदिति जी की है। अदिति जी, आपका लास्ट का जो डिजिट है वो एट नाइन है मोबाइल का, ठीक है। आपका दो सवाल है, एक तो आपने पूछा है मैरिज और फ्यूचर रिलेटेड है, हस्बैंड के रिलेटेड, और दूसरा आपने करियर सेटलमेंट के रिगार्डिंग पूछा है, शादी कब होगी उसके रिगार्डिंग आपने पूछा है और करियर सेटलमेंट के रिगार्डिंग पूछा है, ठीक है। पहले करियर को पूछ ले, देख लेते हैं। अदिति जी, जो आपका जो अभी जो महादशा चल रही है वो शनि की चल रही है, और आपका जो आपका जो लगन है वो लियो है, सूर्य का लगन है ये, आ, लियो लगन किए हैं आप। इसके जो मालिक हैं वो सूर्य बनते हैं, सन बनते हैं। अगर देखा जाए तो आपके लगन में ही सूर्य बैठे हैं और बुध के साथ बैठे हैं। Mercury is strong in this place, अच्छे बैठे हैं मरकरी यहाँ पे। हाँ, कंबस्टेड है लेकिन अच्छे बैठे हैं, सूर्य के साथ बैठे हैं तो कम्बस्ट मोस्टली मरकरी कंबस्टेड ही होता है क्योंकि सूर्य के आजू बाजू बैठता है। तो यहाँ देखा जाए तो करियर के रिगार्डिंग अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब की सर्च में हैं तो आप कर सकती हैं, बट दिक्कत यहाँ पे है कि शनि की महादशा लग गई है। तो शनि की महादशा लगने के कारण आपके पास दो काम करने के लिए बचता है, या तो बिजनेस या तो कोई कम्युनिकेशन रिलेटेड जॉब, ठीक है। तो अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो करियर सेटलमेंट आपको देखिए, आपकी शनि की दशा जो लगी है वो 2021 से 2040 तक के तक की लगी है। तो यहाँ पे जो ग्रोथ होगी वो थोड़ी स्लो होगी बिकॉज शनि यहाँ पे स्लो रिजल्ट देंगे। As been the Shani is enemy of sun, ठीक है। तो सूर्य के एनिमी होने के कारण यहाँ पे शनि थोड़ा नेगेटिव रिजल्ट देने के लिए बाध्य हैं, लेकिन स्लो रिजल्ट देने के लिए बाध्य है। लेकिन एक चीज़ पॉजिटिव ये है कि शनि जो है भाग्य के स्थान में जाके बैठ गए। नेगेटिव क्या है उसमें भी, उसमें नेगेटिव है कि मंगल के घर में जाके बैठ गए हैं। मंगल के घर में बैठने के कारण शनि यहाँ पे नीच के भी हो गए हैं, ठीक है। लेकिन भाग्य स्थान पे हैं इसलिए आपके लिए उतना नेगेटिव नहीं होगा। भाग्य स्थान में जो प्लेनेट है उसके लिए वो अच्छा रहता है। गुरु के साथ बैठे हैं ये पॉजिटिव है, गुरु उनको, गुरु को शनि मित्र मानता है। बहरहाल मैं आपको यही बोलूँगा जी कि ये टाइम पीरियड उतना अच्छा नहीं है सेटलमेंट के लिए। अगर महादशा को देखा जाए शनि यहाँ पे पॉजिटिव नहीं है। लेकिन अगर आप बिजनेस और कम्युनिकेशन रिलेटेड काम करना चाहें, क्योंकि बुध की अंतर्दशा चल रही है 2026 तक, तो बुध की अंतर्दशा में अगर आप कम्युनिकेशन रिलेटेड या फादर से, फादर के साथ जुड़ के कोई काम करना चाहें तो उसके रिगार्डिंग आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ में यही बोलूँगा अपने हेल्थ के लिए और अपने फादर के हेल्थ को, दोनों का ख्याल रखिएगा। यहाँ पे दोनों के हेल्थ को लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम है, यह आपके सवाल में नहीं था लेकिन मैंने बता दिया। बात ये रही कि आपने मुझसे पूछा करियर सेटलमेंट। करियर सेटलमेंट देखिए यहाँ पे स्ट्रगल रहेगा थोड़ा सा, लेकिन बिजनेस अगर आप करेंगे तो अच्छा रहेगा। शुक्र आपका जॉब के रिलेटेड प्लेनेट है, दसवें घर का मालिक है और सातवें घर का मालिक शनि है। शनि की महादशा चल रही है तो इस कारणवश यही बोलूँगा जी कि अगर, और छठे घर का ही मालिक है तो अगर आप कोई कंसल्ट, कोई डुअलिटी जैसे कोई भी बिजनेस जैसे लिटिगेशन, मेडिकल या सी ए, सी एस या ऐसे काम या प्रॉपर्टीज़ जिसमें आप जॉब कम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, अगर आप ऐसा काम करते हैं तो अच्छा रहेगा। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन करने में आपको फ़ायदा रहेगा। शनि के कुछ उपाय करने पड़ेंगे। शनिवार को और मंगलवार को आपको हनुमान चालीसा पढ़ना पड़ेगा। साइमल्टेनियसली शनि के लिए कुछ काली चीज़ों का आपको डोनेट करना पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो, कपड़ा हो, खाना हो, कुछ भी हो, जो आपको काली चीज़ दिखती है वो डोनेट करना पड़ेगा। सरसों के तेल का डोनेशन करिएगा, उससे आपके करियर को लेके थोड़ा सा बेटर रहेगा, अच्छा रहेगा। सेटलमेंट इसमें शनि की 2040 तक आपको स्लो प्रोसेस में देगा। पाकिस्तान में बैठा है, गुरु के साथ बैठा है, तो इस कारण वह सेटलमेंट जरूर करने की होगी, लेकिन सेटिस्फैक्ट्री नहीं होगी, ये सच बात है। अब बात ये रही जी कि शादी और करियर। शादी के लिए मैं यही बोलूँगा जी कि आप थोड़ी सी गुस्सैल हैं, थोड़ी सी हो सकता है मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन आप थोड़ी सी गुस्सैल या ऑथोरिटेटिव हैं बिकॉज सूर्य के लगन है आपका। गवर्नमेंट जॉब, अगर ये सूर्य का अगर ये टाइम होता तो गवर्नमेंट जॉब आपको मिल जाती, लेकिन सूर्य का टाइम नहीं है, शनि का टाइम है, इसलिए मैं श्योर शॉट में नहीं बोल सकता। लेकिन आप ज़रूर ट्राई कर सकती हैं अगर आप चाहती हैं तो। लेकिन बिजनेस में रहेंगी, कम्युनिकेशन रिलेटेड कोई बिजनेस में रहेंगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और साइमल्टेनियसली अपने बर्थ प्लेस से दूर अगर कोई बिजनेस करती हैं तो उसमें भी अच्छा रहेगा। लेकिन पिता के साथ अच्छा रिलेशनशिप बना के रखिए और होगा अच्छा रहेगा कि पिता के साथ अच्छा रिलेशनशिप रहे आपका।
तो आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि गुरु के नवम स्थान में गुरु बैठे हैं और शनि भी वहाँ पे बैठे हुए हैं, तो गुरु के यहाँ बैठने पे आपको अच्छा रिजल्ट मिलने के चांसेस बना देता है। हालांकि गुरु यहाँ पे हाँ पंचम का मालिक होके नवम में बैठा है, तो नवम पंचम का योग बना रहा है, ये भी अच्छा है। और <clears throat> हस्बैंड के रिलेटेड भी अच्छा है, हस्बैंड के एसेट से रिलेटेड भी। तो पापा से अगर अच्छा रिलेशन रहे, कम्युनिकेशन रहे तो अच्छा है। अब बात रहती है शादी की। शादी का टाइम पीरियड अगर मैं पूछूं तो शादी का टाइम पीरियड अगर बेस्ट टाइम पीरियड है तो वो अगर आप चाहें तो 2027 से दो हज़ार इक्कीस इकतीस के बीच का टाइम पीरियड, क्योंकि शुक्र की अंतर्दशा लगेगी शनि के बीच में, तो शाद-, शादी का जो टाइम पीरियड रहेगा वो अच्छा रहेगा। हो सकता है वो आपके बर्थ प्लेस से दूर आ, किसी पर्सनैलिटी हो। हालांकि यहाँ पे <clears throat> शुक्र हाँ दसम का भी मालिक है, तो वर्क से रिलेटेड भी हो सकता है किसी से आपकी शादी हो जाए, तो क-, कोशिश करिएगा। बाकी मैं यही बोलूँगा कि अरेंज मैरिज की तरफ ज़्यादा फोकस करिएगा। और दूसरा है कि <clears throat> लव मैरिज भी कर सकते हैं आप, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बस थोड़ा सा अपने ऑथोरिटी फिगर को अगर ऑथोरिटी पर्सनालिटी को थोड़ा सा कंट्रोल कर लेंगी तो अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे शनि और सूर्य की बनती नहीं है और शनि यहाँ पे डाउन है, तो हो सकता है जी कि हस्बैंड का हेल्थ को रिलेटेड थोड़े से प्रॉब्लम हो सकते हैं, उनकी kundli मैच करवा लेंगी तो बेहतर रहेगा। बहरहाल यही था, दो हज़ार सत्ताईस से इकतीस के बीच में अगर आप शादी के लिए कोशिश करते हैं तो अच्छा है। अपनी पर्सनैलिटी अभी भी आप कोशिश कर सकती हैं बुध के समय में, लेकिन ये सक्सेसफुल छब्बीस तक का है, सक्सेसफुल रहेगा कि नहीं रहेगा इसकी गारंटी नहीं है, मिलेगा नहीं मिलेगा नहीं है। अभी पैसे कमाने के टाइमिंग दिखा रहा है, कम्युनिकेशन के थ्रू इनकम के होगा या फादर के थ्रू या फिक्स एसेट के थ्रू कुछ भी काम करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ये था मेरी आपके रिगार्डिंग। उम्मीद करता हूँ आपको, आपको अपने अपने बारे में थोड़ा सा क्लैरिटी आया हो। तो ये आपका था अदिति जी, थैंक यू. दूसरी kundli की तरफ जाते हैं। दूसरी kundli अर्णब की है। अर्णब आपकी लास्ट जो नंबर है मोबाइल है सिक्स नाइन है। मैं पहले भी बता दूं क्योंकि पहली वाली kundli भी रिपीट थी और ये kundli भी रिपीट है। रिपीट मतलब ये kundli और पहले भी आ चुकी थी जो सिलेक्ट नहीं हुई है, लेकिन अब की बार सिलेक्ट की है मैंने। तो पहली kundli भी जो मैंने अदिति जी की पढ़ी है वो भी रिपीट kundli थी और ये kundli भी रिपीट kundli है। अनर्बा अर्णब, माफ़ कीजिएगा अर्णब, आपकी kundli में आपने दो सवाल पूछे कि गवर्नमेंट जॉब कब होगा, होने के चांसेस है कि नहीं है। उसका सिंपल जवाब यह है कि 2019 से लेकर 2039 के बीच में शुक्र की महादशा चल रही है और शुक्र आपके लगन में बैठा है और शनि के घर में बैठा है। थोड़ा डिले जरूर करवाएगा, शनि के घर में शुक्र इतना खराब रिजल्ट नहीं देगा क्योंकि मित्र राशि में बैठा हुआ है। अगर कोशिश करोगे तो ज़रूर कोशिश करते रहो, ज़रूर मिलने के चांसेस हैं। हो सकता है एजुकेशन एजुकेशन से रिलेटेड अगर कोई गवर्नमेंट जॉब मिल जाए तो अच्छी बात रहेगी, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब यहाँ पे बनने के चांसेस बिल्कुल बने हुए हैं, क्योंकि फिफ्थ हाउस में गुरु और शनि का योग है, कंजंक्शन है, साइमल्टेनियसली मून ग्यारहवें घर में बैठा हुआ है तो इनकम भी, मंगल के घर में बैठा है तो इनकम भी अच्छी रहेगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मंगल कहाँ, दसवें घर में, दसवें घर में मंगल बैठा है, शुक्र के घर में बैठा हुआ है, ये थोड़ा सा है। <clears throat> प्रॉब्लमेटिक, लेकिन इनकम को लेके ग्यारहवें का घर मालिक होकर दसवें में बैठा है तो जॉब से ही पैसा कमाओगे, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। शुक्र की महादशा चले, एंजॉय करो, कोई दिक्कत नहीं है, कोशिश करते रहो, मेहनत करते रहो, आराम से जॉब मिल जाएगी गवर्नमेंट जॉब अगर कोशिश करोगे तो, जितना मुझे दिखता है। बहरहाल बाकी किस्मत की बात है, लेकिन हाँ एजुकेशन से रिलेटेड अगर कोई काम करोगे या चाइल्ड रिलेटेड कोई चाइल्ड रिलेटेड कोई जॉब करोगे या कुछ भी ऐसा जो कि या लॉटरी या ऐसी चीज़ों में या शेयर मार्केट रिलेटेड किसी कंपनीज में अगर गवर्नमेंट जॉब ढूंढने जाओगे तो शायद ज़्यादा आसानी से मिल जाए। मैं उम्मीद करता हूँ जी कि एजुकेशन में कोई टीचर या ऐसी कोई प्रोफेशन में अगर जाना चाहोगे तो अच्छा रहेगा। बाकी बाकी ये रहा जी कि गवर्नमेंट जॉब के लिए एजु स्टडी करने के बाद भी आप एक डीप स्टडी करके भी आप एक गवर्नमेंट जॉब ले सकते हो। तो आप अपने ऊपर फोकस करके रखिए। हाँ, शुक्र के अंतर्दशा महादशा है तो लेविशिंग लाइफ रहेगी, तो लेविशिंग लाइफ में अगर खो जाओगे तो दिक्कत रहेगी। हाँ, कैप्रिकॉन लगन है आपकी, शनि का लगन है तो थोड़ा स्ट्रगलिंग लगन है, थोड़ा थोड़ा तो स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो ये रहा जॉब के रिगार्डिंग बात। अब बात रही, आपने पूछा था विल शी कम बैक, मतलब जिससे आप प्यार करते हो क्या वो वापस आएंगी जिससे आप प्यार करते हो। अगर 2023 से पहले, मतलब अक्टूबर से पहले अगर ये रिलेशनशिप था तो तो भूल जाओ, नहीं आएगी। और अगर उसके बाद है, उसके बाद हुआ है तो हो सकता है आपके रिलेशनशिप में एक सक्सेस मिले, बिकॉज यहाँ पे अगर हो, ये भी हो सकता है कि आप शादी कर लें, क्योंकि 2025 तक आपका मून की अंतर्दशा चले शुक्र के अंदर, ये टोटली इमोशनल बैकग्राउंड बनाता है। मून यहाँ पे आपके सातवें घर का मालिक है, तो यहाँ पे शादी करने के चांसेस बन जाते हैं अर्नब। तो अगर हो सके, हो सकता है और शुक्र की दृष्टि पड़ी है सातवें घर में, तो बिल्कुल ये बोलूँगा जी कि अक्टूबर 2023 के बाद से और पच्चीस मई या जून तक, 25 मई या जून तक शादी करने के चांसेस ज़रूर बनते हैं। और हो सकता है कि ये भी हो सकता है जी कि आप अपनी पसंद की किसी लड़की से शादी करें, लेकिन क्या वो वही लड़की होगी इसकी गारंटी नहीं है, और क्या वो आपको वापस आए मिलेगी उसकी गारंटी नहीं है। अगर सूर्य के अक्टूबर से पहले की रही है तो चांसेस शायद कम ही है कि आपको वापस वो मिले, क्योंकि यहाँ पे सन की पोजीशनिंग अच्छी नहीं है। अपने बर्थ प्लेस से दूर अगर कुछ काम करोगे तो भी अच्छा है। अगर कोई जॉब बर्थ प्लेस से दूर ढूंढ रहे हो गवर्नमेंट जॉब तो भी अच्छा रहेगा। ऐसी प्लेसमेंट जिसमें गवर्नमेंट जॉब में जो आपके बर्थ प्लेस से बाहर जैसे एम्बेसी वगैरह में अगर जॉब लगती है तो भी अच्छा रहेगा, आपके लिए बेहतर रहेगा। ठीक है अरिन भाई, उम्मीद करता हूँ आपको मैंने आपके सवालों की क्लैरिटी दी है। Thank you. तीसरी जो kundli है वो शैन सैंतिका की है। शैंतिका, आपकी जो लास्ट नंबर है मोबाइल का वो फाइव टू है। I hope I am pronouncing your name properly, but if if it's not I am really sorry. Shantika, आपने दो सवाल पूछे, आपने मुझसे कई सारे सवाल पूछे थे शांतिका, और मैंने आपसे पूछा था कि आपने ये, आप दो सवालों के अंदर ही आप मुझसे कई सारे सवाल पूछ रही हैं, तो आपने उसके बाद तुरंत मुझे रिप्लाई दिया था कि इन दो सवालों के जवाब दे दीजिए। बहरहाल मैंने ये kundli थोड़ी सी जानबूझ के मैंने ये एक्सेप्ट करी है, बिकॉज Shantika, you are very young, मतलब you are not that young but you are young, ठीक है। अ, आप मांगलिक हैं, आपका लगन मंगल का है, आपका मंगल लगन एरीज का है, आप एरीज लगन की हैं। आप जिससे रिक्वेस्ट कर रही हैं, मतलब मुझसे रिक्वेस्ट कर रही हैं, फ्रैंकली स्पीकिंग एक शनि के लगन के आदमी से आप सवाल पूछ रही हैं, और शनि और मंगल का तो हमेशा एंटी रहता है। तो हो सकता है जी कि मेरे, मैं अगर आपको कुछ बोलूँ तो आप उस पर ज़िद कर लें और शायद गुस्से में आके आप, अ, वही करें जो मैं आपसे मना करने के लिए कह रहा हूँ। बहरहाल मेरा काम है आपको बताने का, तो मैं बता देता हूँ। देखिए, लगन एरीज़ है, एरीज़ लगन का आदमी वो आदमी है जो इस लगन, जो इस दुनिया में सबसे पहले आया है, समझ रहे हैं। और सबसे पहले जो हम किसी भी वर्ल्ड में अगर सबसे आदमी जो सबसे पहले खड़ा रहता है वो एक सोल्जर खड़ा रहता है, ठीक है। और सोल्जर के साथ दिक्कत यह है जी कि वो कमांड फॉलो करता है और कमांड फॉलो करता है। दूसरा उसके साथ दिक्कत यह है जी कि उसको लड़ना आता है। अगर उसे एक टारगेट दे दिया जाए, जब तक उस टारगेट को वो फाइट नहीं करता तब तक वो लड़ता है। लेकिन अगर वो सोल्जर हेल्दी नहीं है, पॉजिटिव नहीं है, तो उसको उसमें प्रॉब्लम होती है, वो थक बहुत जल्दी जाता है। बहरहाल इतना लेक्चर मैं नहीं दूँगा, दे दिया जो देना है। मंगल आपका लग्नेश है, आप एरीज लगन की हैं और एरीज लगन के लोग थोड़े से स्टबन होते हैं। स्टबन होने के कारण अगर आपको कुछ बोला जाए आप उसका जस्ट आप उसके अगेंस्ट में जाती हैं। मैं उम्मीद करता हूं जी कि आप इस बात पे अगेंस्ट में ना जाएं, बट अगर आप जाती हैं तो आप अपनी मर्ज़ी की मालिक हैं, आप कर सकती हैं। मंगल आपके अष्टम स्थान में बैठा है, सडन गेन सडन लॉस, अपने ही घर पे बैठा है, नीच भंग राजयोग कहते हैं इसको हम, या नेगेटिव हाउस में नेगेटिव प्लैनेट बैठ जाए तो अच्छा रिजल्ट देता है, इसे हम मान सकते हैं। मंगल आपका पॉजिटिव यहाँ पे नेगेटिव होके बैठा हुआ है, लेकिन ज़रूर ये बोलूँगा हेल्थ को रिलेटेड थोड़े से कंसर्न है मेरे को, तो हेल्थ को रिलेटेड थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। साथ में ये बोलूँगा जी कि आपने दो जो सवाल पूछे कि मैं मैरिज ईयर कौन सा रहेगा और क्या जो प्रेजेंट मेरे रिलेशनशिप है उसके साथ शादी होगी कि नहीं होगी। आपकी जो महादशा चल रही है शयंतिका, वो शनि की चल रही है और 2006 से चल रही है और 2025 तक चलेगी। 2025 में जो आपकी श-, जो शनि की महादशा जब ख़त्म होगी उसके बाद बुध की महादशा लगेगी और बुध की महादशा में भी आपको यहाँ पे मुझे शादी का चांसेस कहीं उतनी पॉजिटिवली दिखाई नहीं देता है। अगर मैं यहाँ पर सवाल पूछूँ तो अगर आपसे, अगर आपने अगर मुझसे तो दूसरा सवाल पूछा था उसके रिगार्डिंग अगर आप मैं, मैं बोलूँ तो प्रेजेंटली आपको अगर आप अपने करियर पे फोकस करें तो बेहतर रहेगा। अगर आप अपने फाइनेंसेस पे फोकस करें, कम्युनिकेशन स्किल पे फोकस करें तो बेहतर रहेगा। और शनि आपके सेकंड हाउस में बैठा है, आप कम्युनिकेशन रिलेटेड अगर कोई जॉब पकड़ती हैं तो बेहतर रहेगा। अभी शनि आपका दसवें घर का मालिक है और ग्यारहवें घर का मालिक है, मतलब वर्किंग लॉर्ड है और इनकम लॉर्ड है। Working lord and income lord are sitting in second house, which is a communication house. If that communication house or father's house, ancestor house, fixed asset house, so you can gain some money from your ancestors also. You can gain some communicate, you can be good communicator if you work in a communication related business. I hope you understand my intentions why I am not focusing on your questioning, because that questioning is what making you delay in your life, making you uh, confu- the, the very question is the question that uh, reason behind your confusion in your life. You are very much indulged in your life in this question that कि मैं शादी करूं कि नहीं करूं और कब करूं, किससे करूं, इससे करूं, उससे करूं, और उस वजह से अपना टाइम पीरियड वेस्ट कर रही हो। और ये शनि का काम है, ये इसलिए कर रहा है शनि बिकॉज सेकंड हाउस में शुक्र की दशा है, शुक्र का हाउस है, शुक्र थर्ड हाउस में बैठा है। शुक्र यहाँ पे कहीं ना कहीं से आपके रिलेशनशिप को लेके, शनि यहाँ पे कहीं ना कहीं से रिलेशनशिप को लेके कहीं ना कहीं ऐसे सिचुएशन क्रिएट कर रहा है कि आप अपने फोकस से डाइवर्ज हो रही हैं। अगर आप अपनी महादशा और उसके बाद की महादशा को अगर आप फोकस करें, मुझसे मत सुनिए, किसी और पंडित के पास जाके पूछिएगा। अगर वो पंडित आपको उसके बाद की महादशा में फिर भी आप थोड़ा सा रिलेशनशिप को नहीं हो सकता फिर भी रिलेशनशिप को लेके, तो मैं यही बोलूँगा जी कि अगर कोई पंडित अगर आपको कोई अच्छा गाइडेंस देता है, मेरे अलावा भी कोई और पंडित हो तो उससे जाके सुनिएगा वो क्या बोलता है। अगर वो अच्छा पंडित है वो ज़रूर आपको बोलेगा जी कि अपने करियर पे फोकस करिएगा। बहरहाल अगर, अगर आप स्टबन ही हैं अपनी शादी को लेके तो मैं यही बोलूँगा जी कि अभी तो ये शादी प्रेजेंट रिलेशनशिप आपको सिर्फ डुबोनों का, डुब, मतलब आपको फंसाने का काम करेगा। आप मांगलिक हैं, अगर आप कभी भी शादी करें तो एक बार मांग अपने पार्टनर की kundli ज़रूर मैच करवा लीजिएगा और उसके बाद ही शादी करेगा, क्योंकि आप मांगलिक हैं, वो भी मांगलिक हो तो बेहतर रहेगा। आपके सवालों के जवाब मैं नहीं दे पाया, उसके लिए माफ़ी मांगूंगा, बट आई होप आपको मैं समझाने की, मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप उस पर क्लैरिटी ले लें, क्योंकि जो सवाल आपने पूछा वो मुझे कहीं पे भी नहीं दिखाई दे रहे हैं क्योंकि वो रियलिटी में क्या होने वाले हैं। बहरहाल शंतिका, आई होप आपको मेरा जो एनालिसिस वो ठीक लगा हो। Thank you. जो लास्ट kundli है वो अविनाश की है। अविनाश, आपका जो लास्ट का मोबाइल का जो नंबर है वो डबल एट है। अविनाश के जो दो सवाल है, करियर रिलेटेड है और मैरिज रिलेटेड है। अविनाश, आपने जो दो सवाल पूछे उसमें मैं सीधे जवाब में कर देता हूँ। 2015 से आपके गुरु की महादशा चल रही है। गुरु आपके लगन में बैठा है, बुध के लगन में, वर्गो लगन है आपकी, उसमें बैठा हुआ है। 2015 से लेकर 2031 तक गुरु की महादशा चल रही है।
वर्गो लगन पे है, वर्गो मतलब बुध के लगन में बैठा हुआ है जुपिटर। यहाँ पे जुपिटर अच्छा अरे कॉन्फिडेंट नहीं रहता, पॉजिटिव नहीं रहता। बट मुझे ये समझ में नहीं आ रहा जी कि अभी तक अगर आपको जॉब, आपने मुझसे बोला जी कि एक साल, आपने जो मुझे बोला था उसमें आपने बोला था सर एक साल से मुझे नौकरी नहीं मिल रही है, बट जो लगन है भाई उसमें तो मुझे दिखाई नहीं, समझ ही नहीं आ रहा जी कि नौकरी आपको अगर अभी नहीं मिल रही है तो पहले क्यों नहीं, पहले थी क्या मतलब। क्योंकि जो जुपिटर आपकी महादशा में चल रहा है वो आपको फोर्थ हाउस और सेवन्थ हाउस का ओनर होकर चल रहा है, तो फोर्थ हाउस और सेवन्थ हाउस का ओनर होकर जहाँ पे जुपिटर चल रहा है तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पे ज़रूर दिखा रहा है जी कि आप कहीं ना कहीं घर पे, घर से बिजनेस कर सकते हैं, घर से रिलेटेड कोई बिजनेस कर सकते हैं, प्रॉपर्टी रिलेटेड, लग्जरी रिलेटेड कोई बिजनेस कर सकते हैं और आपका दिमाग अच्छा चल रहा है। यहाँ पे कहीं ना कहीं आप अपने आप को सब सब अटैच तो नहीं कर रहे हैं, आप कहीं स्टबन तो नहीं हो रहे कि मुझे नौकरी ही करनी है। थोड़ा सा ये सोच के करिएगा। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ बिकॉज यहाँ पे गुरु की महादशा में आपको अच्छे रिजल्ट मिलने चाहिए थे, साइमल्टेनियसली अच्छे रिजल्ट घर से रिलेटेड। हालांकि यहाँ पे देखा जाए तो हेल्थ रिलेटेड जरूर प्रॉब्लम हो सकती है, तो हो सकता है ये जो आपकी कंफ्यूजन है ये आपके हेल्थ रिलेटेड ही है, हो सकता है कि आपके दिमाग को ये तरीके से प्रॉब्लम दे रहा है। लेकिन गुरु की दृष्टि अपने लगन पे पड़ना, सातवें घर पे पड़ना लगन में बैठ के, ये खराब रिजल्ट नहीं होना चाहिए। लेकिन बुध के लगन में बैठा हुआ तो शायद यहाँ पे आपकी कैलकुलेशन कहीं मिस्टेक तो नहीं हो रही भाई, ज़रूर ज़रूर इसको देखिएगा। और मेरी भी गलती रही जी कि मैं चार महीने बाद आपकी, नहीं आपकी तो रीडिंग पहले कर रहा हूँ, पहले वाले अर्नव की kundli, तो आपकी तो फ्रेश है, तो यहाँ मेरी गलती तो नहीं रही है कहीं जी कि मैं रीडिंग नहीं कर रहा हूँ आपकी। शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, गुरु से लेके गुरु के अंदर शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, 2025 तक चलेगी। आपने जो शादी के रिगार्डिंग पूछा है और आपके करियर रिलेटेड, तो मैं यही बोलूँगा जी कि शुक्र की अंतर्दशा में जब गुरु की महादशा चल रही, जब गुरु की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है और शुक्र आपके नवम घर में बैठा है, नवम मतलब भाग्य स्थान पे बैठा है, पिता के घर में बैठा हुआ है। और अविनाश मुझे समझ नहीं आ रहा जी कि why you are not pursuing anything like business related work और एनीथिंग लाइक एनीथिंग लाइक बिजनेस, और कहीं फादर के साथ कोई बिजनेस या कोई एंसेस्ट्रल बिजनेस, क्योंकि शुक्र यहाँ पे नवम घर का मालिक है, मतलब नाइन्थ हाउस का मालिक, मतलब भाग्य का मालिक और सेकंड हाउस का मालिक, मतलब साइमल्टेनियसली फिक्स एसेट फादर के प्रॉपर्टी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का मालिक, कम्युनिकेशन का मालिक होकर नवम के घर में बैठा हुआ है। लेकिन हाँ, यहाँ पे सिर्फ एक ही नेगेटिव पॉइंट ये है कि शुक्र केतु के साथ बैठा हुआ है। केतु भी लेकिन नवम घर में बैठने के कारण सिर्फ इतना ही करेगा जी कि आपको एकाल अकेलापन देगा, एकाकीपन देगा, आपको आइसोलेशन में डालने की कोशिश करेगा। लेकिन शुक्र के साथ बैठने के कारण हो सकता है जी कि ये भी कारण थोड़ा सा अवॉइडिंग हो जाए। मैं आपको दो रीज़न देता हूँ, शादी करने के चांसेस ले सकते हो। मैं यहाँ पे फुल फ्लेजली कॉन्फिडेंट नहीं हूँ जी कि शादी करने से आपको क्या बोलते हैं सुख मिलेगा, लेकिन मैं सेवेंटी परसेंट श्योर हूँ जी कि शादी करने से आपकी कई सारी, ये जो अभी टाइम पीरियड चल रहा है ये आपकी शादी करने के टाइम पीरियड चल रहा है। मुझे ऐसा फील आता है जी कि आपने कहीं पे लव मैरिज करने की, पहले आपका कोई लव हुआ है या कुछ हुआ है और वो डिसअपॉइंटिंग एंड में ख़त्म हुआ है या कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटमेंट मिला है, क्योंकि जो जो टेंथ हाउस है अफेयर्स का हाउस है, सॉरी माफ़ कीजिए, जो फिफ्थ हाउस है, जो अफेयर का हाउस है, वहाँ पे मून बैठा हुआ है जो मन खट्टा करके गया है और शनि दूसरा अपने से दूसरा होकर बैठा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ एंड दिखाता है। हो सकता है लव मैरिज में डिसअपॉइंटमेंट मिले, लेकिन फैमिली के साथ फैमिली के साथ इंटरेक्ट करके अगर आप शादी करने की कोशिश करते हैं तो ये टाइम अच्छा रहेगा। अविनाश, शादी करने का सोच सकते हो और बिजनेस करने का सोच सकते हो। मैं ज़रूर हो सकता है कि आपके सवालों से बिल्कुल आउट ऑफ द लीग जवाब दे रहा हूँ, लेकिन मैं kundli देख के दे रहा हूँ। हो सकता है आप मुझे स्टूपिड समझ रहे हो तो माफ़ कीजिएगा, but really I do not believe कि अभी आपके जॉब का प्रोफाइल बन रहा है। हाँ ज़रूर, ये ज़रूर बोलूँगा कि यहाँ पे ऐसा नहीं है जॉब का प्रोफाइल नहीं बनेगा, हो सकता है जॉब का प्रोफाइल फ्यूचर में बने, ऐसा नहीं है। लेकिन आप अगर अभी महादशा को देखेंगे तो महादशा में ज़रूर मैं ये बोलूँगा, मैंने एक प्लेनेट शायद नहीं लिखा, सूर्य शायद आपके दसवें घर में है। अगर आपका सूर्य दसवें घर में है तो ज़रूर यहाँ पे वर्किंग प्रोफेशन में आपको फ़ायदा या फादर से आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। फादर से फ़ायदा मिलेगा तो पिता के साथ थोड़ा सा, पिता का अगर कोई बिजनेस है तो मैं इतना ज़रूर बोलूँगा कि पिता के बिजनेस में घुसना ज़्यादा बेहतर रहेगा या उनके साथ काम करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। जुपिटर आपको थोड़ा मेंटल प्रेशर यहाँ पे दे रहा है क्योंकि बुध की, बुध के घर में बैठा हुआ है। तो मैं ये बोलूँगा दो चीज़ें करें, शक्तिपीठ के कोई, कोई माँ, मतलब कोई भी माँ, माँ की पूजा करिए क्योंकि अंतर्दशा शुक्र की चल रही है। दूसरा, किसी भी मंदिर में जाके बृहस्पतिवार को पीली चीज़ का दान करने की कोशिश करिए, चाहे पंडित को करिए या पंडित के मंदिर के बाहर कोई भी आदमी बैठा हो उसको करिए। येलो चीज़ का डोनेशन करना शुरू कर दीजिए। इसके बाद इकतीस तक का समय है आपके पास, आप अगर बिजनेस में ग्रोथ करना चाहते हैं तो अच्छा मिलेगा। फादर के साथ मिलकर अगर काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। हेल्थ से रिलेटेड भी यहाँ पे मैं बोलूँगा जो कि कहीं ना कम्युनिकेशन रिलेटेड काम ज़रूर करिए, लेकिन हेल्थ से रिलेटेड थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। शादी के रिगार्डिंग मैंने फिर से बोल रहा हूँ कि केतु थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है यहाँ पे, अपार्ट फ्रॉम दैट कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है क्योंकि गुरु लगन में बैठा है, शादी के घर का मालिक होकर लगन में बैठा है, शुक्र नवम भाव में बैठा हुआ है, शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, तो शादी के बाद ग्रोथ ज़रूर मिलेगी। और यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रैक्टिकलिटी में अगर आप शादी करते हैं तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा, ये ज़रूर बोलूँगा। हाँ, प्यार केतु कहीं ना कहीं आइसोलेशन देता है, तो जब आप शादी करें तो ये ज़रूर सोच के करिएगा, ज़िंदगी में सब कुछ सही, कुछ सब कुछ मिलता है, सब कुछ होता है, लेकिन ये सब कुछ यहाँ छोड़ के जाना पड़ता है। तो थोड़ा ज़्यादा अटैचमेंट कितना भी रखिए, लेकिन डिटैचमेंट रखने की अगर भावना साथ में लेके चलेंगे, क्योंकि सब कुछ यहीं छोड़ के जाना है, तो सब कुछ, कुछ बुरा भी है तो मुझे एक्सेप्ट करना पड़ेगा क्योंकि मेरी कुछ, मेरे कुछ काम रहेंगे। तो अच्छे काम के साथ अगर आप चलेंगे, स्पिरिचुअलिटी को अगर फोकस करते हुए चलेंगे, उम्मीद करते हैं कि केतु पंचम स्थान से लगन को देख रहा है तो स्पिरिचुअलिटी में ज़रूर, हाँ लग्जरी के साथ स्पिरिचुअलिटी रहेगी, लेकिन स्पिरिचुअलिटी को ज़रूर मत, बिल्कुल मत छोड़िएगा और कोई गलत काम मत करिएगा। कोई भी अगर गलत काम करेंगे तो वहाँ पे आपको दिक्कत होगी। तो मेहनत ज़रूर करिए, फादर के साथ रहेंगे तो अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपको अविनाश मेरे सवाल, मैं आपके सवालों को मैं, मैंने क्लैरिटी देने की कोशिश करी है। धन्यवाद।
बहरहाल दोस्तों ये था एंड इस वीडियो का। आ, कोशिश करूंगा एक और वीडियो बनाने की, अगर नहीं बना पाऊँगा तो प्लीज़ रिपीट लिख के भेज दीजिएगा। और भी वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं दूसरी चीज़ों को रिलेटेड, लेकिन बोलता रहता हूँ, बना नहीं पाता हूँ, मैं भी थोड़ा आलसी हूँ, माफ़ कीजिएगा थोड़ा सा। आ, एक ऑफ फर्स्ट ऑफ मार्च तक जिनकी रीडिंग अगर आप करवाना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप मुझे मैंने जो बोला वो फॉलो कर लीजिएगा, सिलेक्टेड kundli की होगी। और दूसरा पर्सनल रीडिंग के लिए भी आप लोग फॉलो करिएगा, व्हाट्सएप पर हाई लिख के भेज दीजिएगा। धन्यवाद।